भेंकर आपदा के सो साल की विकास का नाया विश्वास लेकर आया है ये बजेट अर्थ ववस्ता को मजबूती देने के साथ ही सामान्य मानुवी के लिए अनेक नए आउसर बनाएगा ये बजेट more infrastructure, more investment, more growth और more jobs की नई संभावनाओं से भराव हुआ है और एक नया क्षेत्र और खुला है और वो है green jobs का ये बजेट तत्कालिन आवशक्ताओं का भी समाधान करता है और देश के युवाओं के उजवल भविश को भी सुनिस्षित करता है ये पिछले कुछ गंटों से देख रहा हूँ जिस प्रकार से इस बजेट का हर खेत्र में स्वागत हुआ है सामान्य मानवी की जो सकारात्मक प्रतिक्रिया आई है उसने जन्ता जन्रादर्ण की सेवा का हमारा उत्सा अनेक गुना बढ़ा दिया है जीवन के हर खेत्र में आधुनिकता आएं टेकनोलोजी आएं जैसे किसान ड्रॉन हो बंदे भारा ट्रेन हो डिजिटल करेंसी हो बैंकिंग के खेत्र में डिजिटल युनिट्स हो फाइविसीज सर्विसीज का रोल आउट हो नेशनल हेल्थ के लिए डिजिटल इकोसिस्टिम हो इनका लाब हमारे युवा हमारे मद्यमबर्ग गरीब दलीद पिछडे यह समी वर्गों को मिलेगा इस बजेट का एक महत्वपुन पहलू है गरीब का कल्यान हर गरीब के पास पकता घर हो नल से जलाता हो उसके पास साउचाले हो गैस की सुविदा हो इन सभी पर विशेश ध्यान दिया गया है इसके साथ ही आधुनिक इंटरनेट कनेक्टिविटी पर भी उतना ही जोर है जो भारत के पहड़ी ख्षेत्र है हिमालय का पुरा पट्टा जहां जीवन आसान बने वहां से पलायन ना हो इसे ध्यान में रखते विए भी नई गोशना की गई है हिमाचल उत्राखन जम्मु किश्मीर नौर्स इस ऐसे छेत्रों के लिए पहली बार देश में परवत माला योजना शुरू की जा रही है ये योजना पहाड़ों पर ट्रांस्पोर्टेशन और कनेक्टिविटी की आधुनिक ववस्ता का निर्मान करेगी और इससे हमारे देश के जो सीमावर्ति गाउं है बौर्डर के गाउं है जिसका वाइबरन्ट होना जरूरी है जो देश की सिकुरिटी के लिए भी आवश्रक्ता है उसको भी बहुत बड़ी ताकत मिलेगी भारत के कोटी कोटी जनों की आस्ता मा गंगा की सफाई के साथ साथ किसानों के कल्यान के लिए एक महत्वपुर्ण कदम उठाया गया है उत्तराखन उत्तरप्रदेश जारखन बिहार पस्चिममगा इन राज्यों में गंगा किनारे नेचुरल फार्मिंग को प्रोच्छान दिया जाएगा इससे मा गंगा की सफाई का जो अभियान है उसमें मा गंगा को केमिकल मुक्त करने में भी बहुत मड़ी मदद मिलेगी बजेट के प्रावधाम यह सुनिश्चित करने वाले हैं कि क्रशी लाबप्रद हो इसमें नए अवसर हो नए एग्रिकल्चर स्टार्ट अप्स को प्रोसान देने के लिए विशेश फंड हो या फिर फूर्ड प्रोसेसिंग उद्योग के लिए नया पैकेज इससे किसानों की आए बढ़ाने में बहुत मदद मिलेगी MSP खरीद के माध्यम से किसानों के खाते में सवा दो लाग करोड रुपे से भी जादा सीधे ट्रांसफर किये जा रहे हैं कोरोना काल में MSP यानि हमारे छोटे उद्योगों के मदद और उनकी सुरक्षा के लिए देश ने लगातार अनेक निर्णे लिए थे अनेक प्रकार की मदद पहुचाई थी इस बजेट में क्रेडिट गारंटी में रिकॉर्ड वृद्धी के साथ ही कई नई योजनाओं का एलान किया गया है डिफेंस के कैपिटल बजेट का 68 परसेंट डोमेस्टीक इंडिस्ट्री को रिजर्व करने का भी बड़ा लाब भारत के MSME सेक्टर को मिलेगा ये आत्मन दिर्भात्रा की तरफ बहुत बड़ा मजबूत कदम है साड़े साथ लाग करोड रुपिय के पप्लिक इन्वेस्टमेंट से अर्थिववस्ता को नई गती के साथ ही छोटे और अन्य उद्योगों के लिए नए आउसर भी बनेंगे मैं वित्नमंत्री, निर्मला जी और उनकी पूरी टीम को इस पीपल फ्रेंडली और प्रोग्रेसिव बजेट के लिए बहुत-बहुत बधाई देता हूँ कल भारतिय जनता पार्टी ने मुझे सुबह ग्यारा बजे बजेट और आत्मनिर भर बारत विशेपर बात करने के लिए निमंत्रित किया है कल ग्यारा बजेट मैं बजेट के इस विशेपर विस्तार से बात करूँगा आज इतना काफी है बहुत-बहुत धन्यवाद